वैसे तो इस फिल्म में लीड रोल Shahrukh khan की बेटी सुहाना खान का रहने वाला है। ये एक स्पाई थ्रिलर फिल्म होगी जिसमें सुहाना एक जासूस की मुख्य भूमिका निभाएंगी। हर जासूस को एक हैंडलर की ज़रूरत होती है और वही हैंडलर बनेंगे फिल्म में Shahrukh khan।
Five minutes later.
वैसे तो साल 2023 पूरा का पूरा Shahrukh khan के नाम ही रहा है और अगला साल 2024 भी Shahrukh khan के ही नाम रहने वाला है। 2024 में भी बॉक्स ऑफिस पर Shahrukh khan तहलका मचाने वाले हैं, क्योंकि अगले साल Shahrukh khan की 6 से 7 फिल्में बनकर तैयार होने वाली हैं। इनमें से 2 फिल्में तो ऐसी हैं जो अगले 40 दिन में ही रिलीज हो जाएंगी। तो कौन सी है वो 7 फिल्में, जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नंबर 7 पर है ऑपरेशन खुकरी। जी हाँ, Shahrukh khan के अलावा इस फिल्म में आयुष्मान खुराना, राजकुमार राव, जैकी श्रॉफ, अरबाज खान, नील नितिन मुकेश जैसे स्टार एक साथ नजर आने वाले हैं। Shahrukh khan एक सैनिक का रोल इस फिल्म में निभाएंगे। बात करें इस फिल्म की कहानी की, जो पश्चिम अफ्रीका के सिएरा लियोन में विद्रोहियों द्वारा बंदी बनाए गए 200 से ज़्यादा भारतीय सैनिकों को बचाने के लिए भारतीय सेना द्वारा चलाया गया एक बचाव मिशन था, जिस पर इस फिल्म की कहानी आधारित रहने वाली है। नंबर 6 पर है इजहार। जी हाँ, इस फिल्म को संजय लीला भंसाली प्रोड्यूस करने वाले हैं। Shahrukh khan और संजय लीला भंसाली पहले देवदास में एक साथ काम कर चुके हैं। इजहार एक रोमांटिक फिल्म रहेगी। बात करें इस फिल्म की कहानी की तो भारत का एक आदमी जो नॉर्वे की एक लड़की के प्यार में पड़ जाता है और उसके प्यार के खातिर भारत से नॉर्वे तक का सफ़र तय करता है, जहां उसे बड़ी-बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। इस फिल्म की कहानी काफ़ी विचित्र टाइप की रहने वाली है।
सब कुछ वैसा हो सकता है जैसा था। बस ये थोड़ी दिन और जीकर मैं इतना तो।
नंबर 5 पर है जवान 2। जी हाँ, जिन लोगों ने Shahrukh khan की जवान फिल्म देखी है उन्हें फिल्म में संभावित सीक्वल का हिंट भी देखने को मिला है, जिसे डायरेक्टर एटली कुमार ने कंफर्म कर दिया है। बस इंतजार है तो सिर्फ एक स्ट्रॉन्ग स्क्रिप्ट का, उसके बाद फिल्म पर काम शुरू कर दिया जाएगा। एटली कुमार ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा भी है कि जवान के सीक्वल को स्विस बैंक में पड़े काले धन पर आधारित सब्जेक्ट पर बनाया जाने वाला है। नंबर 4 पर है टाइगर वर्सेज पठान। इस फिल्म में सलमान और शाहरुख के अलावा कैटरीना कैफ, दीपिका पादुकोण भी नजर आएंगी। साथ ही कबीर का कैमियो भी रहने वाला है। Y R F spy universe की ये सबसे बड़ी फिल्म होगी, जिसे अगले साल 2024 के मार्च महीने में शूटिंग इस फिल्म की शुरू होने वाली है। फिलहाल स्पाई यूनिवर्स का फोकस वॉर 2 पर है, जिसमें एन टी आर विलेन बने हैं। वॉर 2 फिल्म का पब्लिक को बेसब्री से इंतजार भी है।
नंबर तीन पर है किलर। जी हाँ, वैसे तो इस फिल्म में लीड रोल Shahrukh khan की बेटी सुहाना खान का रहने वाला है। ये एक स्पाई थ्रिलर फिल्म होगी जिसमें सुहाना एक जासूस की मुख्य भूमिका निभाएंगी। हर जासूस को एक हैंडलर की ज़रूरत होती है और वही हैंडलर बनेंगे फिल्म में Shahrukh khan. इस फिल्म को नवंबर में रिलीज़ किया जाने वाला है। नंबर दो पर है डंकी। Shahrukh khan के अलावा फिल्म में तापसी पन्नू, विकी कौशल, बोमन ईरानी, दिया मिर्जा भी नजर आएंगे। राजकुमार हिरानी के डायरेक्शन में बनी ये फिल्म एक रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जिसमें यूके, कनाडा जैसे देशों में जाने के लिए अपनाए गए रास्तों के बारे में बताया गया है। डंकी फिल्म इमिग्रेशन के मुद्दे के इर्द गिर्द घूमती है, लेकिन कनाडा और कनाडा में रह रहे भारतीयों से इस फिल्म का कोई लेना देना नहीं है। यह एक बहुत ही संवेदनशील तरीके से बनाई गई फिल्म है जो भारत से बाहर 21 दिसंबर को रिलीज होगी और भारत में 22 दिसंबर को रिलीज होने वाली है।
कुप्पू। कोई बात नहीं सर, आप लिख के दे दो, मेरी तरफ से नाम डन है।
नंबर एक पर है टाइगर थ्री। फिल्म में सलमान के अलावा कैटरीना कैफ, इमरान हाशमी, आशुतोष राणा भी नजर आने वाले हैं। Shahrukh khan और ऋतिक रोशन का फिल्म में कैमियो रोल देखने को मिलने वाले हैं। तो ये हैं Shahrukh khan की आने वाली वो सात फिल्में जो 2024 में रिलीज होंगी और दो फिल्में 2025 में रिलीज होंगी, वहीं दो फिल्में 2023 के ही आखिरी महीने में रिलीज होने वाली हैं। अपनी फेवरेट फिल्म का नाम कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।